नमस्कार, जय हिंद। आप सभी लोगों को मेरे तरफ से प्रणाम, नमस्कार। दोस्तों, आपको मीटिंग फटाफट पहुंच जाए, चैनल को लाइक जरूर कीजिएगा, जिससे आपको हर ट्रेनिंग जल्दी से जल्दी सुनने को मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए हम सेशन को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, jaa lifestyle, jaa lifestyle एक ऐसी कहानी बन चुकी है सबके जुबान पर, जिसके बोलते ना कि जैसे कि रिलायंस आया था, सॉरी jio, jio आया था तो सब लोग बोलते थे, मतलब अलग अलग तरह के कमेंट करते थे कि ये है वो है, ये पैसा खाया वो पैसा खाया, किसने क्या खाया हमें उसे क्या लेना देना। लेकिन आज अगर एक घर में तीन से चार मोबाइल है तो हर एक आदमी के पास jio का कनेक्शन है, सबके पास jio का कनेक्शन है। ये प्रूफ कर दिया jio ने, ये jio ने प्रूफ कर दिया है, ठीक है। डाटा के, डाटा का जो वो चल रहा था, बिल्कुल मार हो रहा था, डाटा का चोरी हो रहा था, ये स्पेक्ट्रम हो रहा था वगैरह वगैरह, उससे jio ने छुटकारा दिलवाया लोगों को। एक जीबी डाटा के लिए वन फोर्टी नाइन रुपये का रिचार्ज, हमें आज भी याद है, वन फोर्टी नाइन का सबसे कम का रिचार्ज होता था डाटा के लिए, वो हम कराते थे एक महीना के लिए। नहीं, अगर जैसे ही वो ख़त्म हुआ, हमने कुछ ऑन किया तो पूरा का पूरा पैसा स्वाहा। लेकिन आज अगर किसी को बुरा भी हमें बोलना है, यूट्यूब, यूट्यूब पे इतने देर पबजी, ये पता नहीं कौन कौन सा गेम हम लोग खेलते हैं, ये नेटवर्क की मार्केटिंग में इतने सारे हम जूम पे बैठे हुए हैं, ये सब jio का ही then है। इंडिया में ख़ासतौर पे jio का ही then है। jio ने ही हमें ये सब करना सिखाया है। jio आया तो बहुत सारे लोग बोले कि पता नहीं ये क्या है, ये साठ गांठ किससे आया है, ये आया है वो आया है, वगैरह वगैरह बहुत सारे बातें बोले। लेकिन उसमें जो चालाक लोग थे ना, उन्होंने jio को, जो jio फ़ोन फ्री में बांट रहा था, सॉरी फ़ोन नहीं, फ़ोन के साथ साथ में एक जीबी डाटा डेली मिलता था, वो कनेक्शन आया था दो हज़ार तेरह चौदह में आया था। हमारे जैसे लोग थे <clears throat> जो फर्स्ट में हाथ मार लेते हैं किसी भी चीज़ में, हमने मोबाइल लेके और उसको यूज करना शुरू किया। अभी जिस डाटा के लिए हम दिन रात परेशान रहते थे, वो डाटा हमें फ्री में मिलने लगा, हमें बंद करने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी। एक जीबी डाटा डेली हो, डेली का बहुत होता है। हमने खूब मज़ा लिया उस फ्री में मिला। छः महीना, फिर एक छः महीना एक्सटेंशन हुआ, एक साल तक, एक साल हमने उस डा, डाटा फ्री में खूब मज़ा लिया। खूब मूवी डाउनलोड करते थे, रात को मूवी देखते थे, ड्यूटी में रहते थे तो ड्यूटी में भी देखते थे मूवी कभी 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 अपना उधर अपना हमारी ड्यूटी जहाँ लगती थी वहाँ पे रात को सोना पड़ता था तो रात को मूवी भी देख लेते थे। ये फैसिलिटी आज की डेट में देखिए लोगों को टीवी से हटा दिया। इस jio ने टीवी देखना लोग बंद कर दिए। आप देखिए नेटफ्लिक्स हो गया, अमेजॉन प्राइम हो गया, अमेजॉन प्राइम वीडियो हो गया, हॉट स्टार हो गया, सोनी पिक्स हो गया, वगैरह वगैरह बहुत सारे एप्लीकेशन। आपको केबल टीवी लेने की ज़रूरत भी नहीं है। ये सब किसकी वजह से? केवल और केवल jio की वजह से। तो jio ने हमें ये सब चीज़ दिया, jio ने हमें ये सब चीज़ें दिया, लेकिन जो लोग पहले लिए उन्हीं को, उनको ज़्यादा मिला होगा। अब हमारे जैसे लोग तो पहले लिए तो हमें तो एक एक जी बी डाटा डेली मिलता था, तो हमने पहले फैसिलिटी लिया ना उसका। हमने अब बहुत सारे लोग ये अपना वाइट मनी ब्लैक मनी को वाइट मनी कर रहा है, इसके साथ साठगांठ है उसके, हमें क्या करना है? हम भाई आम खाएंगे या गुठली गिनेंगे कि सामने वाली कितनी गुठली आम खाया उसकी कितनी गुठलियाँ हैं देखता हूँ। हम आम खाने के ऊपर ज़्यादा विश्वास करते हैं, इसलिए नहीं गिनते हैं। हमें आम खाना ज़्यादा पसंद है, गुठली गिनना नहीं, क्योंकि जिन्होंने गुठली गिना है वो गुठली गिनने में ही उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। जिन्होंने गुठली गिना है ना, उनकी ज़िंदगी गुठली गिनने में ख़त्म हो चुकी है। और जिन्होंने आम खाया है वो आम खा के गुठली को फेंक देते हैं इकट्ठा करके। उनको गुठली गिनने का टाइम नहीं है, उनको आम खाने का बस टाइम था कि उतने आम खाए, इतना इतना आम खाए चल दिए, उनको गुठली गिनने का टाइम नहीं है। लेकिन वैसे ही जैसे jio ने तहलका मचाया था, वैसे ही आपकी jaa lifestyle हिंदुस्तान की की, की तो मैं खास तौर पे बात करूंगा, हिंदुस्तान हो गया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका, इन सब देशों में छोटी छोटी कंपनियां इकट्ठे शुरू होती है और बंद होती है, शुरू होती है बंद होती है, शुरू होती है बंद होती है। वर्ल्ड के एमएलएम के इतिहास में एक ऐसा धमाका होने वाला है जिसकी लोग कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, वो होने वाला है। अभी तो अंगड़ाई है, अभी तो ये अंगड़ाई है, अभी तो अंगड़ाई लिया है। जब स्टार्ट होगा तो ये किसी के पकड़ में नहीं आएगा और ये इसका जितना गहराई में जाएगा उससे ज़्यादा इसको इनकम वहाँ से प्राप्त होगा। आप जितनी जितनी डीप में जाएंगे उतना ज़्यादा आपको इनकम मिलेगा। मंथली लाइफ स्टाइल, एक बार आप टीम बनाइए, बार बार पैसा लीजिए। डायरेक्ट में एक बार टीम बनाइए, बार बार पैसा लीजिए। अब इससे बढ़िया सिस्टम कहाँ मिल सकता है? लोग बोलते हैं पैसा कहाँ से देगा? अरे भाई आप ही इसे ले रहा है, आप ही को दे रहा है ना। jaa lifestyle हमसे ले रहा है ना jaa lifestyle दे रहा है। jaa lifestyle कब देगा? जब आप उसको पेड करेंगे तब देगा, नहीं पेड करेंगे तो नहीं देगा। बात क्लियर। ऐड का सिस्टम ऐसा है, ये जॉब टाइप में है। आप ऐड देखेंगे तो आपको पैसा मिलेगा, ऐड नहीं देखेंगे तो पैसा नहीं मिलेगा। क्लियर है? अब इससे क्लियर मैंने नहीं देखा। और पैसा कितना? बिल्कुल मामूली, चाहे उसको रजिस्ट्रेशन चार्ज बोले, चाहे केवाईसी चार्ज बोले, चाहे जो वगैरह वगैरह बोले, जो भी उसको बोल सके, तो वो बहुत ही कम, ग्यारह सौ नौ रुपया, एक हज़ार एक सौ नौ रुपया इसका ज्वाइनिंग अमाउंट है इंडियन रुपीज़ में, इंडियन रुपीज़ में विथ जीएसटी, विथ जीएसटी।
आप अपना पेमेंट खुद करें, आप किसी का सहारा ना लें। अपना पेमेंट डन कीजिए, खुद कंपनी को सेंड कीजिए, वहाँ से स्लिप लीजिए, स्लिप कंपनी को अटैच कीजिए, कंपनी आपको वाउचर या पिन, वाउचर पिन जो लिंक वो आपको सेंड कर देगी, तो आप यूज कीजिए। आप दूसरे को क्यों दोषी दे रहे हैं कि मैं इतने इतने दिन हो गया पैसे दिए हुए, मेरा उन्होंने पर्सनल वेरिफिकेशन नहीं किया। तो ये गलती है ना। ये जब कंपनी स्टार्ट हुई थी तब ने तभी हमने अपने लोगों को बता दिया था कि आप एक अपना एटीएम इंटरनेशनल करवा लीजिए ट्रांजैक्शन के लिए। तो आप अगर दूसरे के भरोसे रहेंगे तो दूसरा तो आपका मज़ा लेगा। सब तो सब तो एक जैसे नहीं होते हैं, कुछ तो बेईमान लोग भी हैं, हर जगह हैं, वो घर में भी रहते हैं, उनका काम है बेईमानी करना। तो आपने उनको बेईमानी करने का मौका दिया ना। जब आप बेईमानी करने का मौका दिए तो बेईमानी कर रहे हैं। आप अपने पास से कार्ड को इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे हैं? आप दूसरे के भरोसे बैठे रहेंगे तो तो बेईमानी करेगा। आप अपना कार्ड ओपन करवाइए। बहुत सारे लोग कॉल करके आते हैं, लगभग लगभग अठारह लोग आ चुके हैं मेरे पास कि सर मेरे पैसा दिए हुए छः महीने हो गए, मेरे दो महीना हो गए, मेरे मुझे एक महीना हो गया, मेरा फ़ोन नहीं अटेंड करता, मुझे दो दिन हो गए, मेरा फ़ोन अटेंड अटेंड करता। तो ऐसे लोगों के चक्कर में आप क्यों, आप खुद नहीं, मैंने तो अपना पैसा आज तक नहीं भेजा मैं अपने अपने अपलाइन को, मैंने अपने अपलाइन को एक चवन्नी नहीं भेजा jaa lifestyle के पर्सनल वेरिफिकेशन के लिए। मैंने अपने डाउनलाइन से दो से तीन बार मदद लिया क्योंकि उस दिन मेरे पास वाउचर कम पड़ गए थे। मैंने अपने डाउनलाइन को पैसा भेज दिया, लेकिन मैंने अपने अपलाइन को, क्योंकि मुझे पता है कि मेरे जैसे उनके पास हज़ारों डाउनलाइन है, जैसे मैं उनका डाउनलाइन हूँ, मेरे जैसे हज़ारों लोग हैं उनके पास, तो सबको रिजॉल्व नहीं कर सकते। तो आप खुद अपना एक एटीएम कार्ड क्यों नहीं स्टार्ट करवाते, ये बताइए। इतना दिन हो गया, एक एटीएम जाइए प्राइवेट किसी बैंक में, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, एक्सिस, एक दिन से दो दिन के अंदर आपको सब कुछ मिल जाता है, पूरा किट मिल जाता है। कीजिए ना कितना ट्रांसफ़र करना आपको पैसा। तो आप भरोसे बैठे हुए हैं दूसरे के, तो उसके अंदर डाल देते हैं, बाद में देखा जाएगा। तो भाई वो कितना लोड लेगा आपका, उसकी लोड लेने की एक क्षमता होगी, उस उस लोड तक सहन करेगा, फिर टूट जाएगा वो। तो उसके टूटने से पहले एक अपने लिए पिलर गाड़ दीजिए और एक नया पुल तैयार करके रख रख लीजिए। आप अगर एक नया ब्रिज तैयार करके नया पुल रख देंगे तो आपको आगे कोई दिक्कत नहीं आएगा। आप दूसरे के भरोसे बैठे रहेंगे, वो मेरा केवाईसी करेगा, वो मेरा केवाईसी करके दे देगा, तो भाई वो क्यों करेगा आपका? आपकी केवाईसी तो आपकी जिम्मेदारी है। आपने इस कंपनी से पैसा कमाना ना कि या उसने कमाना है। आप अभी तक एक एटीएम कार्ड नहीं ओपन करवाए तो आप इस कंपनी में कैसे काम करेंगे? हाँ, आप इस कंपनी में कैसे काम करेंगे? एक एटीएम कार्ड तो कम से कम ओपन करवाइए। ठीक है, दो लोग चार लोगों का हो सकता है कि आपके अपलाइन के द्वारा दो चार पिन मिल जाएगा दिन भर में, उतना चलेगा। लेकिन आप सब के सब लोग पड़े रहेंगे कि चलो मेरा अपलाइन को पैसा भेज देता हूँ, वही मुझे केवाईसी करा के देगा। केवाईसी भी लोगों को इतनी बार ट्रेनिंग में बताया गया कि केवाईसी कैसे होता है, फिर भी लोग अपनी केवाईसी खुद नहीं कर पा रहे हैं।
भाई आपका अपलाइन कितना केवाईसी करेगा? केवाईसी करना बिल्कुल ही एक छोटे से बच्चे का, छोटा सा बच्चे को भी मैं बता दूंगा ना कि ऐसे केवाईसी होता है, वो भी कर लेगा, ठीक है ना। तो अपने आप को स्मार्ट बनाइए।